Hello everyone, welcome to my channel Beauty Mantra by shalbeeshalbee. तो आज हम जिस प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं वो है मेबलिन का Fit Me foundation matte plus poreless for normal to oily skin. और ये जो foundation है बहुत ही फेमस है क्योंकि एक बहुत अच्छा ऑप्शन है और बजट में भी है। ये अराउंड 500-600 का, वैसे तो इसकी एम आर पी 649 है आई थिंक, लेकिन ये हमेशा आपको डिस्काउंट पे मिल जाएगा। तो 400, 450 या 500 इसमें आसपास में आपको मिल जाएगा। नायका पे भी अवेलेबल है और ये ड्रग स्टोर्स में भी आपको मिल जाएगा क्योंकि ये मोस्ट ईजीली अवेलेबल होने वाला foundation है। और इस रेंज में आई थिंक ये सबसे अच्छा foundation है जो कि अवेलेबल है। मेनली वैसे तो ये ऑयली स्किन को टारगेट करता है, लेकिन इसको sensitiveskin वाले भी लगा सकते हैं क्योंकि ये इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो नॉन कॉमेडोजेनिक हैं और साथ ही में ड्राई स्किन वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं क्योंकि मेरी मम्मी की ऑयली स्किन है और मेरी ड्राई स्किन है और हम दोनों ही इसको यूज़ करते हैं। एक्चुअली ड्राई स्किन वालों को थोड़ा सा बस स्किन प्रेप पे ध्यान देना होता है, थोड़ा सा मॉइस्चराइज अच्छे से करना होता है पहले, उसके बाद आप foundation को यूज़ कर सकते हैं। ये आपके ऊपर भी बहुत अच्छे से जाएगा क्योंकि मैंने इसे कई बार यूज़ किया है, इसने मुझे बिल्कुल भी ड्राई पैचेस वगैरह नहीं दिए हैं। और मुझे सबसे अच्छा इसमें ये लगा कि इसमें 18, अ, डिफरेंट शेड्स अवेलेबल हैं, तो इंडियन स्किन टोन्स के लिए बहुत अच्छा है ये। और मेरा जो इसमें शेड है वो है ये 238 रिच 10। इसमें, अ, ये तो मुझे थोड़ा सा न्यूट्रल लगा, मेरे स्किन थोड़ा सा वार्म मुझे लगता है। अ, ये शेड जो है ये थोड़ा सा न्यूट्रल है, बट फिर भी ये मेरे स्किन पे बहुत अच्छे से, अ, जाता है और ब्लेंड करने के बाद में बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होता कि, अ, ऐशी लग रहा है या ऐसा, ऐसा कुछ भी मुझे कभी नहीं लगा। और ये जो foundation है ये, अ, sensitiveskin वालों के लिए भी है, oilyskin वालों के लिए भी है, क्योंकि इसमें क्ले है तो कंपनी ने बोला है कि 16 आवर्स तक आपको एकदम मैट फिनिश देगा। 16 आवर्स तक तो मुझे नहीं पता क्योंकि मैंने इतना लंबा इसे पहना नहीं है, बट 12 आवर्स तक आपको आराम से ये मैट फिनिश दे देगा। और इसकी जो पैकेजिंग है वो भी बहुत सही है क्योंकि पंप के साथ में आता है तो आपको बार-बार इसमें अंगुज भी अंदर डुबोने की ज़रूरत नहीं पड़ती उंगली वगैरह को, आप डायरेक्टली, अ, इसको ऐसा डिस्पेंस कर सकते हैं प्रोडक्ट को। तो ये बहुत ही अच्छा और हाइजीनिक वे है प्रोडक्ट को डिस्पेंस करने का, क्योंकि बहुत सारी हाई एंड ब्रांड्स भी हैं जो प्र-, पंप प्रोवाइड नहीं करती हैं पैकेजिंग में, तो ये बहुत अच्छी बात है मेबलिन की कि ये पंप के साथ में आता है। और अब ये शेड मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार swatch करके भी, और हेना लगाई हुई है तो आपको पता भी चल जाएगा कि कितना ये ब्लेंड होता है और कितना ये कवर करता है। तो ये देखिए, मैं अब एक बार जूम करके दिखाती हूँ आपको थोड़ा सा कि, अ, फोकस करने के बाद में थोड़ा ये मेरे स्किन को देखो आप, हिना जहाँ भी लगाई हुई है, इधर भी हिना लगाई हुई थी और मैंने ब्लेंड करने के बाद का ये वीडियो लिया है। तो देखिए ये बहुत अच्छे से इसने हाइड किया है हिना को। हालाँकि मैंने थोड़ा ज़्यादा लगाया प्रोडक्ट, क्योंकि आप इसको नॉर्मल कवरेज के लिए, जो मीडियम कवरेज है उसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हल्का हल्का सा विजिबल होता है और नेचुरल लुक देता है, वो भी बहुत अच्छा लगता है। और फुल कवरेज के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी लगाया हुआ है। ये देखिए इसका स्वॉच है, ये बिल्कुल एग्जैक्टली यही शेड है। मैंने इसको कुछ भी फ़ोटोशॉप करके लाइट डार्क नहीं किया है, एग्जैक्टली यही शेड है जो रिच टैन मैं बता रही हूँ। और रेफरेंसेस के लिए मैं मेबलिन के चार्ट्स भी इंसर्ट कर दूँगी। ये देखिए मैं मैक में एन सी थर्टी फाइव हूँ, तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं, और मुझे ये शेड अच्छे से मैच हो जाता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.